हेलो पीपल, मेरा नाम डॉक्स है एंड आज मैं आपको एक काफ़ी अनफॉर्चुनेट न्यूज़ देना चाहता हूँ। पीपल, अगर आप मेरे चैनल के कंटेंट से फेमिलियर है तो आपको पता होगा कि मैं एनिमे के साथ साथ doujin पे भी कंटेंट अपलोड करता रहता हूँ। एंड you know मेरे चैनल पे मैं जितनी भी doujins पे बात करता हूँ, डिस्कस करता हूँ, रिव्यूज़ करता हूँ, वो समहाउ एसोसिएटेड रखती है to a particular website called NH। अभी you know YouTube ऐसे doujin जैसे टॉपिक्स को सपोर्ट नहीं करता, इसीलिए हम वेबसाइट का पूरा नाम नहीं ले सकते, इसीलिए हम वेबसाइट को एनएच बोल के ही रेफ़र करेंगे। People, you know the thing is, NH की जो वेबसाइट है ना, ये एक not so legal website है। मतलब इस वेबसाइट पे जो भी होता है वो इतना लीगल नहीं है। It is kind of illegal, you know. And the problem ये है कि इनलीगल वेबसाइट्स पे ना चीज़ें गायब होने का काफ़ी डर हो सकता है, एंड वेरी अनफॉर्चुनेटली यही हुआ है। पीपल, कल अराउंड सुबह दोपहर के आसपास मेरे को ये न्यूज़ आई कि एनएच की वेबसाइट पे एक पर्ज हुआ है। पर्ज को मैं बहुत सिंपल टर्म्स में समझाऊँ तो पर्ज का मतलब है किसी चीज़ का गायब हो जाना, किसी चीज़ का ख़त्म हो जाना in a violent way. And वही हुआ। कल दोपहर के आसपास एनएच की वेबसाइट पे एक पर्ज हुआ। अप्रॉक्स बारह हज़ार के आसपास गैलरीज मतलब doujins गायब हो गई। एंड ये काफ़ी शॉकिंग न्यूज़ थी because बारह हज़ार का नंबर हमने आज तक कभी नहीं सुना एनएच की हिस्ट्री में। Like this is not the first time कोई ऐसा पर्ज हुआ है, इससे पहले भी पर्ज होते रहते थे, बट ये पहली बार हुआ होगा कि बारह हज़ार का नंबर हमने छुआ है। And it was just too shocking for everyone. हमें जो अभी रिपोर्ट्स मिली है वो ये बताती है कि अभी तक, मतलब एनएच वेबसाइट्स की पूरी हिस्ट्री में अभी तक अप्रॉक्स अप्रॉक्स 26,700 doujins गायब हुई है। एंड uh, ये क्यों होती है इसका कोई एग्जैक्ट रीज़न हमें कभी नहीं बताया गया। एनएच की तरफ से कभी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई गई है, बट uh, हमें ये एक काफ़ी शॉकिंग था, सभी के लिए था, मेरे लिए भी था। You know ये वाला पर्ज ज़्यादा एक्सट्रीम था because first of all एक तो बारह हज़ार नंबर टच किया गया है, एंड दूसरा इस पर्ज में एक बहुत ही आइकॉनिक doujin हमने खो दी है। इस doujin के बारे में आपने सुना होगा। इस doujin का कोड है 177013, also known as Metamorphosis. इस doujin के बारे में आपने बहुत से मीम्स देखे होंगे, बहुत से रेफरेंसेस देखे होंगे anime community में। एंड ये काफ़ी आइकॉनिक doujin थी। मतलब ये doujin इतनी फेमस थी, इतनी फेमस थी कि I think ये पहली या फिर इकलौती doujin है जो नॉन anime community में भी फेमस है। इस doujin की वजह से ही एनएच को इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली थी। ये शायद से कभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि Metamorphosis जैसी doujin भी गायब हो सकती थी। सबको लग रहा था कि you know छोटी मोटी doujins गायब होगी, बट इतनी legendary और इतनी पुरानी doujin गायब हो गई वेबसाइट से, ये एक सच में किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। बट you know यहाँ पे सिर्फ Metamorphosis की भी बात नहीं है, यहाँ पे और भी दोजिन्स गायब हुई है। और सिर्फ दोजिन्स नहीं, यहाँ पे पूरी कैटेगरी गायब हो गई है। आर्टिस्ट जैसे क्योकचो, बूथचा, मीन फिफ्टी, मिजरियो के, Boshi, Ishiken and one of the most prominent names in the world of doujin Shindol. ऐसे कुछ आर्टिस्ट की पूरी कैटेगरी ही गायब हो गई है। सिर्फ एक दो दोजिन्स की बात नहीं हो रही, हम उनकी कोई भी दोजिन्स यहाँ पे ढूंढ नहीं पा रहे। और सिर्फ यही आर्टिस्ट नहीं है, और भी ऐसे आर्टिस्ट हैं जिनकी सारी पूरी कैटेगरी गायब हो चुकी है। एन एच की जो वेबसाइट है वो तकरीबन बारह सालों से चल रही है और मैं इस वेबसाइट का अप्रॉक्स अप्रॉक्स पाँच छः सालों से एक काफ़ी कंटिन्यूस यूज़र रहा हूँ। एंड जब मुझे कल पता चला कि वेबसाइट पे एक पर्ज हुआ है, मैं गया और मैंने अपना कलेक्शन चेक किया। You know, हम वेबसाइट्स पर अपनी फेवरेट्स को मार्क कर सकते हैं। एंड जब मैंने अपनी फेवरेट्स चेक की, मेरे फेवरेट्स में से अप्रॉक्स अप्रॉक्स बारह सौ दोजिन्स गायब हो चुकी। And I felt like bro this is serious. बारह सौ दोजिन्स मेरे पूरे कलेक्शन से मैं बहुत ही सडन शॉक में आ गया कि ये क्या हुआ। मैंने अपनी बहुत सारी दोजिन्स पढ़ने की, फेवरेट दोजिन्स पढ़ने की कोशिश की, कुछ मिली कुछ नहीं मिली। उस मोमेंट पे मुझे एक बहुत ही सडन रियलाइजेशन हुई कि शायद से ये स्टार्ट है एक बहुत बड़े पायरेसी एंड का, because at the end of the day ये हमें भूलना नहीं चाहिए कि एन एच वेबसाइट एक पायरेटेड वेबसाइट ही है जो हमें फ्री में दोजिन्स डिस्ट्रीब्यूट करता है। ऐसे पर्जेस के पीछे mainly you know Japanese enforcement का हाथ होता है, बिकॉज जापानीज़ मीडिया या फिर जापानीज़ इन जनरल अपने कॉपीराइट्स और अपनी प्रिवेसी के लिए काफ़ी ज़्यादा सीरियस होते हैं, तो वो इनको काफ़ी सीरियसली लेते हैं। ये जो पर्ज हुआ है ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि आगे जाके और भी दोजिन्स गायब होगी या फिर पूरी एन एच की वेबसाइट ही डिलीट हो जाएगी। ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है सभी के लिए। एंड you know ये सिर्फ दोजिन्स की बात नहीं है, ये पूरे anime community की बात है। अगर इतनी बड़ी वेबसाइट्स के साथ ऐसा कुछ हो सकता है तो क्रिएटर्स के साथ भी हो सकता है। अगर हम उस लॉजिक से सोचें तो ऑलमोस्ट सारे anime क्रिएटर्स का या फिर मांगा क्रिएटर्स, दोजिन क्रिएटर्स मेरी तरह सबका चैनल समहाउ डेंजर में है। बट स्टिल हम इस चीज़ के लिए कुछ कर नहीं सकते। इट्स रियली अनफॉर्चुनेट कि हमने एक ऐसे इवेंट को विटनेस किया। इट इज़ रियली अनफॉर्चुनेट कि हमने इतनी एक legendary doujin को खो दिया। I mean it's not like कि आप कभी भी फिर Metamorphosis को पढ़ नहीं सकते, बट you know अब आप Metamorphosis को 177013 के कोड से एन एच वेबसाइट पे नहीं पढ़ सकते। That is really unfortunate. You know मैं इतने सालों से दोजिन्स कंज्यूम कर रहा हूँ कि मेरा एक इमोशनल कनेक्ट बन गया है इस पूरे doujin वर्ल्ड, पूरे doujin कम्युनिटी से। मैं इस doujin कम्युनिटी को बहुत प्यार करता हूँ एंड बुरा लगता है जब ऐसी कोई चीज़ होती है। एंड पीपल, मैं बताना चाहता हूँ कि हम बहुत ही जल्द चैनल पे एक Metamorphosis कोड 177013 की Doujin पे एक रिव्यू डालने वाले हैं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप बेल आइकन दबा लीजिए कि आपको वीडियो डालते ही नोटिफिकेशन आए। अपने सारे दोस्तों को बताइए, सबको बताइए कि मैं Metamorphosis पे एक वीडियो डालने वाला हूँ। Thank you people for watching this video. Please like करें, Subscribe करें, अपने anime मित्र मंडल से हमारा वीडियो शेयर कीजिए कि उन्हें भी इस अनफॉर्चुनेट इवेंट के बारे में पता चले और वो शोक मनाए। And people please comment section में अपनी विचारधारा को प्रकट करना ना भूलिए। मैं भी जानना चाहता हूँ कि आपका ओपिनियन क्या है। See you soon people in the next video. Goodbye and rest in peace 177013.